मोधी सरकार के 9 साल पूरे होने पर सोमवार को केंद्री मंत्री पियुश गोयल जैपुर पहुँचे उन्होंने मीडिया से समभात कारिक्रम में कहा कि इन 9 सालों में सेवा, सुशाशन और गरीप कल्यान के लिए सरकार ने कई काम किये हैं और आगे भी करते रहेंगे उन्होंने कहा कि जन्ता ने प्रधान मंत्री नरींद्र मोधी पर दो बार विश्वास जताया है, पूर्ण बहुमत की सरकार बनी है इसलिए कई बड़े निर्णे लिए जा सके हैं इस दोरान सांसत पूर्णम प्रमोध महाजन ने प्रेजेंटेशन देते हुए कहा कि 2014 से हमारी सरकार जन्ता के प्यार से आगे बढ़ रही है इस दोरान उन्होंने 2014 से पहले और 2014 के बाद देश में हुए विकास कार्यों को पीपीटी के माध्यम से बताया इससे पहले बीजेबी प्रदेशा अध्यक्ष सीपी जोशी ने केंद्री मंत्री पियुष गोयल का स्वागत किया नौ साल पहले जब मोधी जी को पूर्ण बहुमत की सरकार देखे एक निरनाइक नित्रत्व को देश को आगे बढ़ाने का मौका दिया और दूसरी बार जब 30 मई 2019 में उससे भी अधिक सीटे देखे मोधी जी के हाथ मस्बूत किये उन पे जनता ने विश्वास रखा उसी के फल सुरूप देश में इतने सारे काम तेजगती से हुए प्रगती अपनी देश की अर्थविवस्ता की हो गरीब कल्यान की हो सेवाकारियों की हो और सुशासन लाने की हो गुड गवनेंस को प्रात्मिक्ता देने की हो इन सब को केंडर बिंदू रखते हुए प्रधान बंती जी ने जो 2400 गंटे दिन और रात एक कर पूरे देश में बिना भेद भाव के हर एक व्यक्ति तक जैसा बहन ने का कि समाज में सबसे नीचे की छोर पे बैठे हुए व्यक्ति तक भी समाज में बदलाव आए उनका शशक्ति करनू देश के 140 करोड लोग कैसे एंपावर हो कैसे उनमें मजबूत ताकत आए कि वो चुनोतियों का सामना कर सके कैसे 140 करोड की हमारी लोगतांत्रिक ताकत जो एक प्रकार से भारत को लोगतांत्र की जन्नी कहा जाते है यह ताकत कैसे विश्व पहचाने विश्व तक पहुँचे और जो थ्री डीज है भारत की युवा पॉपुलेशन यंग पॉपुलेशन डेमोग्राफी भारत का लोगत्रंत्र डेमोग्रसी और 140 करोड लोगों की करतव भावना से करीवे कामों की ताकत जो डिमांड क्रिय जिसके लिए एक ऐसी आधारबूत सुविधाएं देश में पैदा की जा रही है एक नीव रखी जा रही है इतना विश्वास दिलाता हूं कि काम कर रहे हैं करते रहेंगे काम सेवा भाव से हो रहे है सेवा भाव से करा जाएगा एक क्रतग्य प्रदान मंत्री नरेंडर मो तो काम कर पाई है आगे इसी कती और तेज कती से जनता की सिवा में लगेंगे